हेलो फ्रेंड्स आज हम पढ़ाएंगे MPT क्लास के बारे में MPT क्लास को हम ग्लोबल क्लास के तरह भी यूज़ कर सकते हैं मतलब लाइक उसके तरह हम डिफाइन करेंगे सबसे पहले हम जाने थे MPT क्लास होता है क्या है जिसके MPT से पता चला है कि इटमिस खाली कुछ नहीं हो क्लास को क्लोज कर देंगे तो यह हमारा क्लात है MPT क्लास बट इसका भी कोई साइज होता है तो इसका पहले सिंटेक्स लिख लेते हैं आप हेडर फैल लगाएंगे सबसे पहले उसके बाद क्लास देन क्लास नेम कुछ भी नाम डाल सकते हैं यहां पर एंडेन कर्ली ब्रैस यह हमरे MPT क्लास क्रेट हो गया और वाइड में में आपको जो लिखना है वह आप राइट कर सकते हैं उसके बाद जिसके मैंने बता था कि MPT क्लास भी कुछ ने कुछ इस पेस लेता है में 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 तो हमें कैसे पता चलेगा हम एक चीज इसका बजक्ट बना सकते हैं क्योंक तो 번ो में में तो इसके बाद क्या करों मैं और इस ऑब ज्यक्ट से मैं इसका साइज जाना है 曹TheEots का साइज कितना है या स्पेस का पाई करता है तो साइज दाने के लिए मैं इस साइज ओफ क्लास मैं डिया है ये ये और shows कितना साइज में एक साइज भी मोलाता है उसको हम ऐसे लिखते हैं साइज of then object का name and then close तो मैं यहाँ पर वही चीज़ लिखूंगे size of object name then close and यह हम semicolon and last में get cs लगाए कि इसको close कर देंगे तो यह क्या करेगा इस class का size बताएगा आप जब सको run करोगे तो size of class कितना बताएगा one byte ठीक है यह one byte space लेता है memory में this is known as empty class अब इसका हम practical way में turbo c++ में program करेंगे और यह कैसे run करता देखते हैं और तो भवे बताएगा जु सुम्ड़श Ado उजब दूब पाउब बस्ति प्रबस्ति इन जन्ति पाउ आज़ता सिब एक पाऊचे कोईजने को पुऑग हुग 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 झाल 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 झाल